आज की इस वीडियो में बात करेंगे ba 4th semester के Geography के MCQ टाइप के most important question and answer के बारे में। तो जिन जिन भी स्टूडेंट की परीक्षा Geography यानी कि भूगोल की लगी है और वो ba 4th semester यानी चतुर्थ सेमेस्टर के हैं तो उनको वीडियो कंप्लीट देखनी चाहिए, उनको काफ़ी ज़्यादा इस वीडियो से हेल्प मिलेगी। तो चलिए बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं। तो प्रूफ के तौर पर देख लीजिए, बी आपका वर्ष द्वितीय वर्ष है यानी कि सेकेंड ईयर है, सेमेस्टर आपका चतुर्थ है, सब्जेक्ट भूगोल है। अब बढ़ते हैं हम क्वेश्चन की ओर। आज की इस वीडियो का जो पहला प्रश्न है वही है कि आर्थिक भूगोल किस विषय की शाखा है। ठीक है, तो आपको इस बात को भी ध्यान रखना, सब्जेक्ट तो आप लोगों का Geography यानी कि भूगोल, और जो प्रश्न पत्र का नाम है वो इकोनॉमिक्स Geography यानी कि आर्थिक भूगोल है। ठीक है, तो जितने भी क्वेश्चन आएंगे आर्थिक भूगोल से संबंधित होंगे। तो पहला ही प्रश्न है कि भाई आर्थिक भूगोल किस विषय की शाखा है, आर्थिक भूगोल किस विषय की शाखा है। तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं जो आपको सही बताना है, सही उत्तर कौन सा होगा। तो फिलहाल यहाँ पर सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, मानव भूगोल। आर्थिक भूगोल किस विषय की शाखा है, तो मानव भूगोल की यानी कि ह्यूमन Geography के ध्यान रखेंगे। अगला कि आर्थिक भूगोल में निर्णयकारी मॉडल को विकसित किया है कौन से प्रमुख विद्वान ने। ठीक है, तो आर्थिक भूगोल में निर्णयकारी मॉडल को जो विकसित किया उस प्रमुख विद्वान का नाम है वालपोर्ट। ठीक है, इन्होंने विकसित किया है। अब अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि आर्थिक भूगोल में मनुष्य के जीविकोपार्जन की विधियों यानी कि जीने की विधियों में एक स्थान से दूसरे स्थान पर मिलने वाली समानता एवं विषमता का अध्ययन किया है, ये कथन किस विद्वान का है? तो ये जो कथन है प्रमुख विद्वान मर्फी का है। हालांकि इस क्वेश्चन के आने की उम्मीद कम है, लेकिन ध्यान रखेंगे तो ज़्यादा ही बेटर रहेगा। ठीक है, और अगला प्रश्न है कि आर्थिक भूगोल, जिसको इंग्लिश में इकोनॉमिक जियो, ठीक है, Geography बोलते हैं, तो आर्थिक भूगोल में मानव की किन क्रियाओं, किन प्रोसेस का अध्ययन किया जाता है। तो मानव भूगोल में मानव की किन क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है, किस चीज़ का अध्ययन किया जाता है सब्जेक्ट इस के अंतर्गत, तो ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और आपको जानना भी चाहिए और बहुत ही हाई लेवल क्वेश्चन कई बार आ भी चुका है। तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सात, आर्थिक क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है, मतलब फाइनेंशियल चीज़ों का अध्ययन किया जाता है इकोनॉमिक्स Geography के अंतर्गत। अगला है कि निम्न में से कौन सा विद्वान आर्थिक भूगोल से संबंधित नहीं है, मतलब कि कौन सा ऐसा विद्वान है जो आर्थिक भूगोल के क्षेत्र में उसने कोई बात नहीं कही है या फिर उसने कोई अपना बुक नहीं लिखी या इसका योगदान नहीं है, ठीक है, या इससे संबंधित नहीं है, बाकी सभी हैं। तो इस विद्वान का नाम है डेविस। डेविस जो है इनका आर्थिक भूगोल से संबंध नहीं है किसी भी प्रकार का। बाकी गेट्स हैं, प्रोफेसर सॉ हैं, चीलोस, ठीक है, ची सोल्म हैं, इन सभी का संबंध जो आर्थिक भूगोल से है, ये लोग इससे संबंधित हैं, डेविस नहीं है बस। अगला प्रश्न है कि निर्माण उद्योग किस आर्थिक क्रिया में आते हैं। मान लीजिए किसी चीज़ का निर्माण करना है, कोई चीज़ बनाना है, ठीक है, कोई काम है, उद्योग है, ठीक है, तो वो किस आर्थिक क्रिया में आते हैं, द्वितीय, प्रथम, तृतीय, चतुर्थ। तो सही जानकारी हो जाएगा प्राथमिक ठीक है, निर्माण उद्योग जो है वो प्राथमिक आर्थिक क्रिया में आते हैं, ध्यान रखेंगे। अगला कि मत्स्य उत्पादन व्यवसाय किस वर्ग का जो मछली पालन करते हैं, ठीक है, तो मछली पालन यानी मत्स्य उत्पादन व्यवसाय जो है ये आता है प्राथमिक वर्ग के अंतर्गत, ठीक है, तो ध्यान रखेंगे, सही जवाब आ होगा। अगला प्रश्न है कि विश्व के उत्तर दक्षिण विभाजन का आधार कौन सा मानदंड है? तो विश्व में उत्तर दक्षिण का विभाजन किया गया, आप सभी को मालूम है कि उत्तर आ, उत्तरी भारत है, दक्षिणी भारत है। इसी तरह क्वेश्चन कह रहा है कि इन सभी जो उत्तरी दक्षिणी विभाजन है इसका आधार कौन सा मानदंड है, ठीक है, तो किस हिसाब से इसको विभाजित किया गया है? तो ये किया गया है आर्थिक विकास के हिसाब से। सही जवाब इसका हो जाएगा सा नंबर, ठीक है, सही जवाब हो जाएगा सा नंबर। अगला है कि निम्न में से किस लेखक ने आंतरिक अर्थव्यवस्था में आइसोडेपेंस की संकल्पना की शुरुआत की है? तो उस प्रमुख विद्वान का नाम है, ध्यान रखेंगे, ए वेबर, जो कि प्रमुख राजनीतिक और विद्वान भी हैं। अगला प्रश्न है कि कृषि भूमि प्रयोग मॉडल एक आर्थिक मॉडल है या किसके द्वारा बताया गया है, कौन से विद्वान के द्वारा? मतलब कि कृषि जो भूमि है इसका प्रयोग मॉडल जो है एक आर्थिक मॉडल है, ठीक है, और ये बात कौन से विद्वान ने कही है, ठीक है, तो उनका नाम है वान थ्यूनेन। वान थ्यूनेन आ नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि किसी प्रदेश की कृषि दक्षता मापन के लिए निम्न में से किसका प्रयोग किया जाता है? तो यहाँ पर कई सारे ऑप्शन दिए गए हैं, सही जवाब हो जाएगा इन सभी के लिए फसलों की उपज के लिए, ठीक है, इसका प्रयोग किया जाता है, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि सूची वन को सूची टू से सम्मिलित कीजिए, मतलब कि यहाँ पे सही मिलान कौन सा होगा, ठीक है, तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूँ तो सही मिलान होगा, बताइए कमेंट सेक्शन में आपको मालूम है तो। सही जवाब ये होंगे यहाँ पर सेकेंड, थर्ड और फिफ्थ और ये फर्स्ट, ठीक है, ये वाला दो नंबर। हालांकि क्वेश्चन आने का उम्मीद है तो इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला एक निम्न में से या फिर निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक संसाधन लोगों को ज़्यादा आजीविका प्रदान करता है? ठीक है, तो सही जवाब इसका हो जाएगा भूमि। भूमि जो है आप सभी के आजीविका का बहुत बड़ा साधन है, मतलब कि ये क्वेश्चन क्या प्राकृतिक संसाधनों लोगों को, जो प्राकृतिक संसाधन है लोगों को ज़्यादा आजीविका कौन प्रदान करता है, मतलब सबसे ज़्यादा जो कि प्राकृतिक भूमि, ठीक है। अगला कि निम्न में से क्या चतुर्थिक कार्य कलापों का उदाहरण है? तो सही जवाब हो जाएगा वो है शिक्षण यानी कि शिक्षा, द नंबर सही जवाब। अगला है कि लकड़ी काटने का व्यवसाय किस श्रेणी में आता है? तो लकड़ी जब काटन होता है तो ये कुछ श्रेणी में डिवाइड किए गए हैं, तो जो लकड़ी काटना है प्राथमिक श्रेणी में आता है, आ नंबर सही जवाब होगा। अगला कि द्वितीय श्रेणी सॉरी द्वितीय क्रियाओं में लगे श्रमिक यानी कि जो मजदूर होते हैं, इनको निम्न में से किसे किसे या फिर किस द्वारा जाना जाता है? तो द्वितीय क्रिया में जो लोग लगे होते हैं, श्रमिक हो मजदूर हो, उनको जाना जाता है, ध्यान रखेंगे, नीले कलर के नाम से जाना जाता है। सही जवाब बा होगा। अगला है कि सतही खनन को किस दूसरे नाम से जाना जाता है? तो सतही जो खनन है इसको अन्य जिस नाम से जाना जाता है उसका नाम है खुली ए काष्ठ खनन। द नंबर सही जवाब। अगला है कि भूमिगत खनन पद्धति को किस नाम से जाना जाता है? ये भी आप सभी के लिए ध्यान देने वाली बात है। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर आ, चालिक सॉफ्ट पद्धति। ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट साबित हो सकता है। अगला है कि सोह कोह क्या है? तो सो कोह जो है वो एक प्रकार का राज्य, ठीक है, ध्यान रखेंगे, राज्य के स्वामित्व वाले खेत होते हैं जिनको सोह कोह कहा जाता है। राज्य यानी कि जिस भी राज्य का जो भी खेत है उसका स्वामित्व मतलब कि स्वामी, उसका मालिक, ठीक है, तो उसको सोह सोह कोह कहा जाता है। अगला कि आर्थिक भूगोल के अंग कौन से नहीं हैं इन ऑप्शनों में से? तो आर्थिक भूगोल के जो अंग नहीं है वो है, ध्यान रखेंगे, संसाधन भूगोल, बाकी ये सभी हैं, ध्यान रखेंगे। द नंबर संसाधन भूगोल नहीं है, बाकी कृषि भूगोल, औद्योगिक भूगोल, वाणिज्यिक भूगोल ये सभी हैं। अगला प्रश्न है कि आर्थिक भूगोल को व्यवहारिक दृष्टिकोण वाला विषय किसने बताया है, कौन से विद्वान ने बताया है? तो उनका नाम है ड्रोपर ने बताया है। आ नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि मानव के विभिन्न उद्देश्यों एवं उनकी आवश्यकताओं की पूर्ति अथवा किसी कठिनाई के निवारण में सहायक गोचर या अगोचर तत्व कौन है? तो सही जवाब हो जाएगा वो है संसाधन है। सही जवाब हो जाएगा आ नंबर, ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण है। अगला है कि जिम्मरमैन ने संसाधन का वर्गीकरण कितने प्रकार से किया है? तो ध्यान रखेंगे इन्होंने तीन प्रकार से किया है, वह नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि संरक्षण से आशय वर्तमान और भविष्य के बीच किसी संसाधन के उपयोग में लाने का संघर्ष है, ये कथन कौन से विद्वान का है? तो ये कथन जो है वो ठीक है श्री यसी, ठीक है, श्री यसी वानट्रप का है। बा नंबर सही जवाब होगा, ध्यान रखेंगे, नाम थोड़े हार्ड है लेकिन आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है कि किसी देश या क्षेत्र के वे संसाधन जिनका उपयोग निकट भविष्य में किया जा सकता है वे किस प्रकार के संसाधन कहे जाते हैं? तो वो हैं संभा, ठीक है, संभाव्य संसाधन कहलाते हैं, ठीक है, संभाव्य संसाधन कहलाते हैं। सर नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि बंजर भूमि निम्न में से क्या है? तो बंजर जो भूमि होती है, जमीन होती है, उसको प्रतिरोध कहा जाता है। सर नंबर सही जवाब होगा इन ऑप्शनों में से। अगला है कि जल निम्न में से क्या है? तो जो जल है इन ऑप्शनों में से वो एक नवीनीकरण संसाधन है, ध्यान रखेंगे, ठीक है, नवीनीकरण संसाधन है। हाँ नंबर सही जवाब। अगला है कि किसने कहा कि मनुष्य का ज्ञान ही सबसे बड़ा संसाधन है? मनुष्य का ज्ञान ही सबसे बड़ा संसाधन है, ये बात प्रमुख विद्वान के द्वारा कही गई है, ठीक है, और ये प्रमुख विद्वान का नाम है जिम्मरमैन एवं मिचेल, जिम्मरमैन एवं मिचेल, मिचेल, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है कि परिवर्धनीय साधन कौन है इन ऑप्शनों में से? तो परिवर्धनीय साधन जो है वो खनिज है। तो खनिज में आप लोग जानते हैं क्या क्या आता है अच्छे से, ठीक है। अगला प्रश्न है कि अपरिवर्धनीय संसाधन कौन है? तो अपरिवर्धनीय संसाधन में जो आता है वो एक मिनट, परिवर्धनीय संसाधन, सॉरी सॉरी, परिवर्धनीय संसाधन में जो है वो वनस्पति आता है और अपरिवर्धनीय संसाधन में जो आता है वो है खनिज, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि वे संसाधन जो भविष्य में आवश्यकता अनुसार प्रयोजनीय हैं वे कौन से हैं? तो ध्यान रखेंगे वे हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, वो है संभाव्य संसाधन, सही जवाब सा होगा। अगला है कि अक्षम या सतत संसाधन नहीं है कौन सा? तो अक्षम एवं सतत संसाधन जो एक है वो नहीं, वो कोयला है, बाकी सभी जो हैं वो हैं, यही एक ऐसा है जो अक्षम या सतत संसाधन नहीं है। अगला प्रश्न है कि वे संसाधन जिनका उपयोग अभी तक नहीं हो पाया है उनको क्या कहा जाता है? तो उनको कहा जाता है सुसुप्त संसाधन, वह नंबर सही उत्तर होगा। अगला है कि कपास मिट्टी किसे कहते हैं? तो बताइए कपास मिट्टी किसे कहा जाता है? बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो कपास मिट्टी जो है वो आ, कमेंट सेक्शन में बताइए, अगर आपको मालूम बेशक बता सकते हैं, ठीक है। कपास मिट्टी को काली मिट्टी कहा जाता है, ध्यान रखेंगे, आ नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि निम्न में से किस राज्य में जलोढ़ मिट्टी का सबसे कम मतलब है, ठीक है। तो जलोढ़ मिट्टी सबसे कम जो है वो है ए, किस प्रदेश में? वो है मध्य प्रदेश में सबसे कम है। अगला है कि काजरी कहाँ है? तो काजरी जो है वो जोधपुर में, जो कि जोधपुर कहाँ आता है? राजस्थान में। अगला है कि निम्न में से गलत तथ्य या फिर गलत फैक्ट कौन सा है इन ऑप्शनों में से? तो एक गलत है इन ऑप्शनों, ये ऑप्शन दिए गए हैं चार, लेकिन इसमें एक गलत है, वो ये है कि परत अपरदन में गहरी नालियाँ बनती हैं, ये गलत, ठीक है, एक लाइन है, एक ठीक है ऑप्शन है, बाकी सभी सही हैं। अगला है कि रेगुर मिट्टी सबसे ज़्यादा, ठीक है, रेगुर मिट्टी सबसे ज़्यादा क्या है? जलोढ़ मिट्टी है, काली मिट्टी है। तो रेगुर मिट्टी जो सबसे ज़्यादा होती है वो होती है काली मिट्टी, सा नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि रेगुर मिट्टी सबसे ज़्यादा है किस प्रदेश में? तो रेगुर मिट्टी जो है वो सबसे ज़्यादा जो है, ध्यान रखेंगे बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, वो महाराष्ट्र में है, जो कि आप लोग जानते ही हैं, महाराष्ट्र, ठीक है। अगला है कि किस मिट्टी को स्वतः क्रप्स मिट्टी कहा जाता है? तो उस मिट्टी का नाम है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है, उसे कहा जाता है कपास का काली मिट्टी या फिर कपास की काली मिट्टी। अगला है कि लावा मिट्टी पाई जाती है कहाँ पर? तो जो लावा मिट्टी होती है, ठीक है, ये पाई जाती है मालवा पठार में पाई जाती है, ठीक है, मालवा पठार एरिया में पाई जाती है। अगला है कि किस मृदा यानी किस मिट्टी को सिंचाई की कम आवश्यकता होती है क्योंकि वह नमी रोक कर रखती है?
तो ऐसी मिट्टी का नाम है, ध्यान रखेंगे, वो है काली मिट्टी। काली मिट्टी क्या होती है? वो आपकी नमी बनाए रहती है और कम सिंचाई की आवश्यकता पड़ती है, ठीक है। तो ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। क्वेश्चन आ सकता हो कौन सी मिट्टी है जो नमी बनाए रखती है जिसमें कम सिंचाई की आवश्यकता होती है, तो वो काली मिट्टी है। अगला है कि लेटराइट मिट्टी मिलती है कहाँ पर? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न ये भी है। तो लेटराइट जो मिट्टी है वो महाराष्ट्र में मिलती है, द नंबर सही जवाब। अगला है कि लेटराइट मिट्टी का प्राधान्य कौन है, ठीक है, तो लाई, ठीक है, लेटेराइट, ठीक है, लेटेराइट मिट्टी का जो प्राधान्य है वो मालाबार तटीय प्रदेश में है, ध्यान रखेंगे, आ नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि निम्न में से कौन सा लेटेराइट मिट्टी के लिए सही नहीं है? तो एक ऐसा ऑप्शन है इसमें जो लेटेराइट, ठीक है, लेटेराइट मिट्टी के लिए सही नहीं है, वो है उनमें चूना प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, इसलिए ये सही ऑप्शन नहीं है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा मृदा यानी मिट्टी प्रारूप लोहे का अतिरेक होने का कारण अनवर होता जा रहा है, ठीक है, तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ध्यान रखेंगे, लेटराइट मिट्टी, द नंबर। अगला प्रश्न है कि भारत का सबसे ध्यान रखेंगे बड़ा मिट्टी का वर्ग है, मतलब सबसे ज़्यादा जो मिट्टी है कौन सी पाई जाती है भारत में? तो सबसे ज़्यादा जो मिट्टी पाई जाती है, फिर सबसे ज़्यादा जो मिट्टी का वर्ग है वो है कछारी मिट्टी, जिसको जलोढ़ मिट्टी के नाम से भी जानते हैं, ध्यान रखेंगे, सही जवाब दा होगा। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि गंगा के मैदान की पुरानी कछारी जलोढ़ मिट्टी क्या कहलाती है? तो उसको कहा जाता है वांगर, बा नंबर सही जवाब होगा। अगला प्रश्न है कि किस प्रकार की मिट्टी की जल धारण, ठीक है, किस प्रकार की मिट्टी की जल धारण क्षमता सबसे कम होती है? तो उस मिट्टी का नाम बताना है, तो वो मिट्टी है बलुई मिट्टी, आप लोग जानते भी होंगे। अगला है कि दोमट लोम जिसको बोलते हैं, मिट्टी में मिट्टी का कौन सा कण मिलता है? तो ध्यान रखेंगे उसमें मिलते हैं सभी प्रकार के कण, सही जवाब दा होगा। अगला है कि पश्चिमी राजस्थान की मिट्टी में किसकी मात्रा अधिक होती है? तो पश्चिमी राजस्थान में जो मिट्टी की सबसे मात्रा जिसमें ज़्यादा पाई जाती है इन ऑप्शनों में से, वो है कैल्शियम, ठीक है, इन ऑप्शनों में से। हालांकि क्वेश्चन आपको ध्यान रखना है, अगर वहाँ पर ऑप्शन दिए गए हैं तो आपको इसी में से सिलेक्ट करना है, क्योंकि उसका कुछ और भी मतलब हो सकता है, लेकिन जो इसमें ऑप्शन दिए गए हैं उस हिसाब से सिलेक्ट करेंगे आप, ठीक है। अगला है कि निम्न में से कौन सा फसल मृदा को नाइट्रोजन में भरपूर कर देती है? तो बहुत ही प्रमुख क्वेश्चन है, वो है मटर, आप लोग जानते होंगे मटर, पनीर तो खाए होंगे। <laughs> अगला है कि मिट्टी की उर्वरता बढ़ाने के लिए निम्न में से कौन सी फसल उगाई जाती है? तो मिट्टी की उर्वरता बढ़ाने के लिए जो सबसे तगड़ी फसल है वो उड़द है, जिसकी आप लोग उड़द दाल खाए होंगे ना, ठीक है। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है और आपको जाना, ये उर्वरता बढ़ाती है, मिट्टी की उर्वरता बढ़ाने वाली जो फसल है वो उड़द है, ध्यान रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, ठीक है, ध्यान रखेंगे।
ओके, चलिए, ओके, हाँ, अगला प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कि भारतीय मृदाओं में, भारतीय जो मिट्टी है जिसमें सूक्ष्म तत्व की सर्वाधिक कमी होती है वो क्या है? तो इसमें सबसे ज़्यादा जो कमी होती है वो होती है जस्ता की, सही जवाबदा हो जाएगा। अगला कि सामान्य फसलें उगाने के लिए उर्वर मिट्टी यानी कि उर्वरक मिट्टी का पीएच मान कितना होना चाहिए? तो कम से कम होना चाहिए छः से सात होना चाहिए पीएच मान, सा नंबर सही जवाब होगा। अगला कि तेजाबी मिट्टी को कृषि योग्य बनाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो तेजाबी मिट्टी को कृषि योग्य बनाना यानी कि जो तेजाबी मिट्टी हो जिसमें बहुत ही ज़्यादा हार्ड हो, ठीक है, तो उसको कृषि योग्य बनाने के लिए उसमें लाइम चूना का उपयोग किया जाता है। अगला कि मिट्टी में खारापन एवं क्षारीयता की समस्या का समाधान कौन करता है या फिर कौन है? तो ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर खेतों में जिप्सम का प्रयोग करना चाहिए, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भारत में सर्वाधिक क्षारीय क्षेत्र, ठीक है, भारत में सर्वाधिक क्षारीय क्षेत्र पाया जाता है किसमें? तो क्षारीय खेत या फिर क्षेत्र या ज़मीन जो पाई जाती है, मिट्टी पाई जाती है, वो सबसे ज़्यादा पाई जाती है उत्तर प्रदेश राज्य में, ठीक है, सही जवाब हो जाएगा द नंबर. अगला है कि निम्न में से किस क्षेत्र में मृदा अपरदन की समस्या गंभीर है? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा, ठीक है, शिवालिक पहाड़ियों के बाद के क्षेत्र में ये सब होती है। अगला है कि कौन सा तरीका मिट्टी में उर्वरता प्राप्त करने का नहीं है? तो एक जो है वो है बीज संशोधन, यही एक ऑप्शन है जो मिट्टी में उर्वरता प्राप्त करने का प्राप्त करने का जो तरीका है वो सही नहीं है। अगला कि मृदा अपरदन रोका जा सकता है कैसे? तो मृदा अपरदन जो रोका जाता है पेड़ पौधों लगाकर, वन, ठीक है, जहाँ पर लिखा वनारोपण यानी कि वन को लगा के, यानी पेड़ पौधों को लगा के कहीं वन बना रहे, जंगल बना रहे, ठीक है, पेड़ पौधे लगे रहे, इसकी वजह से। अगला कि विषुवत रेखी आर्द्र वनों से संबंधित कौन सा तथ्य गलत है? तो वो है इनमें पतझड़ वन भी कहा जाता है, यही एक गलत है, इन्हें पतझड़ वन भी कहा जाता है, यही गलत है, बाकी सब सही है, ठीक है। तो अगला है कि स्प्रूस फर एवं चीड़ मुख्य रूप से पाए जाते हैं, तो टैगा वन में पाए जाते हैं, सही उत्तर दा होगा। तो इसी प्रकार के प्रश्न आपको आपकी परीक्षा में देखने को मिलेंगे। आज की इस वीडियो में बस इतने ही क्वेश्चन हम कवर करेंगे। बाकी अगर आपको इन क्वेश्चन विथ आंसर चाहिए, मतलब कि इस क्वेश्चन तो मैंने दे दिए, इसके उत्तर के साथ चाहिए, सॉल्व्ड चाहिए, तो पूरी की पूरी पीडीएफ मैंने तैयार की है। अगर आपको चाहिए तो Telegram व्हाट्सएप पर मैसेज कर दीजिएगा, आपको मिल जाएगी, ठीक है। बाकी आपका अपना ही चैनल success2u, तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं और नए वीडियो के साथ। जय हिंद।